मैं नासिर हुसैन आप सबका NH Academy में तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। दोस्तों आज हम लोग जो समझने की जो कोशिश करेंगे वो रहेगा बिहार की जलवायु, Climate of Bihar. अ, मैंने अब बिहार ज्योग्राफी से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस मैंने अपलोड कर दिया है जो कि आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग इसके क्रम में हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब हम लोग इससे जो बिहार सीरीज है मैं उसको मैं आगे लेकर के जाऊंगा। और मैंने, अ, जो इंडियन हिस्ट्री है, जो भारत के इतिहास के और साइंस है, उससे रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस मैंने, अ, अपलोड कर दिया है। उसे आप प्लेलिस्ट में जाकर के जरूर देखें और आपको जरूर पसंद आएगी। और बाकी मैंने उन सारे कंटेंट्स को मैंने मद्देनजर रखा है जो कि बीपीएससी के जो पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे अब हम समझते हैं, हम लोग बिहार की जलवायु को समझेंगे। बिहार की जलवायु, Climate of Bihar को हम समझने की कोशिश करेंगे। ये ये है कि इसमें कि जलवायु की, के क्लाइमेट होता क्या, सबसे पहले इसको समझते हैं। क्लाइमेट जो, अ, जलवायु होती है कि किसी भी जगह में दीर्घकालिक मौसम के औसत दशाओं को जलवायु कहते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि जो climate is the average condition of the weather over long period of time in any region is called climate. कुल मिला के बात कह रहा है कि जब एक ही जगह पर जब बहुत लंबे टाइम के लिए जब जितने भी, जैसे कि बारिश, धूप, गर्मी, ठंडी, आ रही बात समझ में, जब अब, अ, बाढ़, जब इस तरह की चीजें जब एक जगह पर जब बहुत लंबे समय तक लगभग 30 सालों के अंदर ऑन एज एवरेज जब वो सारे जो घटनाएं होते रहती हैं, इवेंट्स होते रहती है, उन सबको जब हम, अ, एवरेज निकालते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं कि वेदर, सॉरी, अ, क्लाइमेट हम बोलेंगे, जिसे हम बोलेंगे जलवायु बोलेंगे। ये एक दिन का नहीं होता, ये लग-, लगभग ये बहुत एक लंबे समय का अवधि को हम लोग बोलते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा कि जो, अ, लगभग आज से लगभग 20-30 साल पहले जो बिहार में, खास करके पूर्वी बिहार में लगभग, अ, जो गर्मियों के दिनों में, बारिशों के दिनों में जो लगभग एक हफ्ते या फिर 10 दिन तक लगातार बारिश होते रहती थी। इसका जो नाम है बिहार में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है। अब लेकिन जो आज से लगभग 20-30 साल पहले जो होता था, जो, अ, 10 दिन या हफ्ता लगातार बारिश, अब नहीं हो रहा है। तो वो उस टाइम था। अब आज के टाइम में ये सारी चीजें उस टाइम पे जो होती थी लगातार 10 से, अ, एक हफ्ते से 10 दिन के बीच में, अब नहीं होती है। तो इतने जो लंबा टाइम का जो समय का अवधि है, हम इसी को ही बोलते हैं क्लाइमेट या फिर जलवायु। अब हम आगे बढ़ते हैं। इससे, अ, अब इसे हमने समझ लिया कि अब हम लोग ये समझने की हम लोग कोशिश करेंगे कि जो बिहार की जो जलवायु है किस टाइप का है। तो याद रखना है कि बिहार का जो जलवायु है, Climate of Bihar, वो बिल्कुल उपोष्ण कटिबंधीय या फिर सब ट्रॉपिकल है, या फिर दूसरा जो नाम रहेगा मानसून जलवायु या फिर मानसून क्लाइमेट। तो एक सवाल आपका यहां पर बन जाता है कि जो बिहार का जो जलवायु या फिर क्लाइमेट किस टाइप का है, उपोष्ण कटिबंधीय या फिर सब ट्रॉपिकल या फिर दूसरा नाम है मानसून जलवायु या फिर मानसून क्लाइमेट। ये आ गया। ये जो, जो सब ट्रॉपिकल या फिर उपोष्ण कटिबंध है जो बिहार का जो जलवायु वो कैसे जरा उसको समझते हैं। ये रहा ग्लोब, ये क्या है, ग्लोब है। ये इधर नॉर्थ पोल है और यहाँ पर क्या है, ये साउथ पोल है। आ रही बात समझ में? ये जो लाइन है ये वाले यहाँ से यहाँ तक हम इसको इक्वेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इक्वेटर या फिर भूमध्य रेखा, जो कि अर्थ को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है और कितने जीरो डिग्री पे होती है। आ रही बात समझ में? ये हमारा इक्वेटर है। जब हम इक्वेटर से हम ऊपर की तरफ जाएंगे साढ़े तेईस degree, twenty three and half degree जब हम ऊपर जाएंगे तो एक लाइन आता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, कर्क रेखा या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो कि इंडिया को ऑलमोस्ट टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। तो और एक सवाल यहां पर बन गया कि भारत को दो इक्वल हिस्सों में, दो बराबर हिस्सों में जो डिवाइड करती है तो उसे हम क्या कहते हैं, कर्क रेखा या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं। अब उसी के जब हम ऊपर में और एक लाइन जो हम देखेंगे, लगभग साढ़े तेईस डिग्री से जब हम ऊपर की तरफ जाएंगे कहां, पैंतालीस डिग्री तक, जो ये वाला जो रीजन है, ये वाला जो क्षेत्र है, हम उसको बोलते हैं उपोष्ण या फिर कटिबंध क्षेत्र। इस बात को आपको याद रखना है। ये वाले जो इलाका है उपोष्ण कटिबंध क्षेत्र, तो भारत का जो अगर हम देखें, ये भारत को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है और ये क्या है, हमारा बिहार है। जब यहाँ बिहार है तो मैं कह सकता हूं जो बिहार जो पड़ता है कहां पे पड़ता है, ये उपोष्ण कटिबंध या फिर सब ट्रॉपिकल जोन में। तो आ रही बात समझ में कि जो बिहार जो है इस जगह पड़ता है, तो ये पड़ता है उपोष्ण या फिर कटिबंध क्षेत्र। वैसे ही जब हम लोग ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या फिर कर्क रेखा से जैसे हम साढ़े तेईस डिग्री नीचे की तरफ जाएंगे तो हम उसको बोलते हैं मकर, मकर रेखा या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो जो ये जो tropic of Cancer, tropic of Capricorn या फिर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो ये जो डिस्टेंस है, ये वाला जो एरिया है, हम इन सब एरिया को ही एक नाम से जानते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं उष्ण कटिबंध क्षेत्र और या फिर ट्रॉपिकल जोन बोलते हैं या फिर ट्रॉपिक्स भी कहा जाता है। तो ट्रॉपिक्स जो किसके किसके बीच में होता है, मकर रेखा और कर्क रेखा के बीच में होता है, इस वाले जो इलाका है। और इसमें टेम्परेचर जो होता है ना, टेम्परेचर हाई होता है। क्या होता है, टेम्परेचर इन दोनों जगह पे गर्मी ज्यादा होती है, क्योंकि यहां पर सूरज की जो रोशनी है ज्यादातर आती है। वो कैसे आएगी हम लोग आगे देखेंगे। आ रही बात समझ में? जैसे ही यहां तक आ जाते हैं तो ये वाला, ये 45 डिग्री से लेकर के कहां साढ़े छियासठ या फिर 66 एंड हाफ डिग्री पर जब जाते हैं तो जो ये वाला जो, जो इलाका पड़ जाता है, ये वाला कहां से लेकर के इस वाली बीच से लेकर के यहां तक, उसको हम लोग बोलते हैं शीतोष्ण बोलते हैं या फिर उसको टेम्परेट जोन के भी नाम से जाना जाता है। जैसे ऊपर होता है सेम वैसे ही नीचे जाएगा। जैसे कि यहाँ पे उपोष्ण कटिबंध होगा तो इसको हम बोलते हैं उत्तर उपोष्ण कटिबंध या फिर बोलते हैं north sub tropical sub tropical zone. वैसे ही जब इस वाले लाइन के नीचे हम यहाँ पर आएंगे लगभग 45 कितना 45 डिग्री, तो हम लोग बोलेंगे उत्तरी उपोष्ण कटिबंध या फिर बोलेंगे साउथ सब ट्रॉपिकल जोन। आ रही बात समझ में यहां तक? जैसे अगर मैं बिहार की अगर मैं बात करूं कि जो अक्षांश की मैं बात करूं या लैटिट्यूड की मैं बात करूं तो वो 23 डिग्री 20 मिनट 10 सेकंड से लेकर के 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकंड तक होता है। इस बात को आपको याद रखना है। चलिए, जब हमने इसको देख लिया तो अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं कि जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक या फिर बिहार का जो जलवायु है किसके वजह से जो प्रभाव होता है या फिर इफेक्ट होता है, इफेक्टिव होता है, हम लोग उसको समझने की कोशिश करें। देखिए, बिहार के ही एस्पेक्ट्स में नहीं, हमारे देश में या फिर पूरी दुनिया में या अर्थ का किसी भी हिस्से का जो जलवायु या फिर क्लाइमेट जो होता है उसको अफेक्ट करने वाले इसके लिए कुछ ना कुछ जिम्मेदार या फिर रिस्पॉन्सिबल कुछ चीजें होती हैं और उसी चीजें से क्या होती हैं, जलवायु या फिर क्लाइमेट को असर करता है या फिर उसको प्रभावित करता है। देखिए, ये जो शब्द शायद आपको सुनने में थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर लग रहा होगा, लेकिन सिंपल से ये मानिए कि जिस जगह आप रहते हैं, जब से आपका जो बचपना से लेकर के अब तक आप बड़े हो गए हो, तो देखो उस टाइम पे आपने क्या क्या देखा। जैसे कि हम लोग खुले हुए में रहते हैं, गर्मी भी होती है, सर्दी भी होती है, बारिश भी होती है, तूफान भी आते हैं, बाढ़ भी आती है। अरे ना बात समझ में, गर्म गर्म हवा भी चलती है, ठंड भी होती है। तो ओवरऑल इन सब चीजों को जब आप देखोगे, एवरेज निकालोगे, तो इन सबको जब हम एवरेज निकालते हैं तो हम इन्हीं को ही क्या बोलते हैं, क्लाइमेट बोलते हैं। बट मैंने बचपन से लेकर के जवानी तक मैंने बोला तो एक लंबे टाइम तक के लिए यह होता है। आ रही है ना बात समझ में, बिल्कुल कंफ्यूजन आपको होना नहीं है, ये सारी चीजों को समझते हैं। अब हम लोग समझेंगे कि बिहार के जलवायु को प्रभावित या फिर उसको असर करने वाले कौन सारे चीजें हैं या फिर factors affecting the climate. Bihar के हम रिस्पेक्ट की मैं बात कर रहा हूं, आ रही बात समझ में। तो पहली बात अगर मैं समझूं तो हिमालय की स्थिति को हम समझते हैं, लोकेशन ऑफ हिमालय। जैसे कि ये बिहार है हमारा, ऐसे करके है ना, बिहार है, तो यहां पर हिमालय पर्वत है। हिमालय जो पर्वत है ये ऊंचे होने के कारण जो उस साइड से, जो उत्तर से लेकर के जो हवाई ठंड ठंड हवाएं जो आती है, जो कि उसको रोक लेने की वजह से जो बिहार के साइड जो है, जो या फिर कह सकते हैं भारत का उत्तरी साइड वाला जो होगा, नॉर्थ इंडिया जो होता है, जो कि जो बहुत ज्यादा ठंड से क्या होती है, बच जाती हैं। खासकर मैं बिहार की मैं बात कर रहा हूं, हालांकि कश्मीर वगैरह भी उससे जुड़ा हुआ है तो वहां पे ठंड वगैरह काफी होती है। मैं बिहार की मैं बात कर रहा हूँ। ये बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे जो पहाड़ होते हैं हिमालय के, वो हमें उधर से जो ठंड हवा से रोक लेती हैं, इसी वजह से इधर थोड़े से गर्मी होती है, उधर ठंडा होता है। ये भी असर हो गया जलवायु को। अगर ये हिमालय पहाड़ ना होता तो फिर कुछ और ही होता। तो दूसरी बात, अब हम लोग अक्षांशीय स्थिति को हम देखते हैं या फिर लैटिट्यूडनल पोजीशंस को देखते हैं। ये लैटिट्यूडनल पोजीशंस जो हमारे हैं तो ये गर्म, ठंडा, बारिश और हम लोग बोलते हैं जो जो वायु दाब, जो एयर प्रेशर होता है, ये इसके लिए बहुत जिम्मेदार है। कौन? अक्षांशीय स्थिति या फिर लैटिट्यूडियल पोजीशन। तो जब हमारा बिहार जब यहां पर है तो याद रखना है आपको कि जो इस जगह पर किसकी वजह से, जब यहां से याद रखना है, और एक चीज हम लोग जो आगे हम लोग बताएंगे, क्या करता है कि सूरज जो है ना यहां से हमेशा क्या ट्रैवल करती है किसके तरफ, जब सूरज जब उत्तर की तरफ ट्रैवल करती है तो ऐसे टाइम पर जो कि जनवरी से लेकर के जून तक, 21 जून तक होता है, हम लोग आगे देखेंगे कि जब जनवरी 14 जनवरी से लेकर के 21 जून तक जब बिहार, जब सूरज जब इस साइड जब ट्रैवल करता है तो यहाँ पर गर्मी बहुत तेज होने लगती है। वो किसके वजह से? अक्षांश स्थिति या फिर लैटिट्यूडनल पोजीशन की वजह से होती है। इस बात को आपको याद रखना है। दूसरा है बंगाल की खाड़ी से नजदीकी। हाँ, ऐसे टाइम पर क्या होता है कि जब बंगाल का जो बिहार में जो जलवायु परिवर्तन या फिर बारिश होने का जो श्रेय जाता है वो बिल्कुल बिहार जो बंगाल की खाड़ी को ही जाता है, बे ऑफ बंगाल को जाता है। क्योंकि जब बे ऑफ बंगाल, जैसे कि यहां पे मैं मान लेता हूं कि बे ऑफ बंगाल है, इस साइड जो बिहार है, तो जब इधर से मानसून जब या फिर हवाएं जो बादल साइड जो इधर जाता है, हिमालय पर्वत ज्यादा ऊंचा होने के कारण ये वापस आकर के जो बारिश है यहां पर होने लग जाती है। तो ये भी है nearest from Bay of Bengal. और फोर्थ में समझता हूं मानसून का प्रभाव, जो कि इफेक्ट ऑफ मानसून, मानसून का ही प्रभाव से ही यहाँ का क्लाइमेट जो क्या होता है चेंज होता है, या फिर हम यहाँ के क्लाइमेट को समझते हैं, क्योंकि इस ऐसे टाइम पे बारिश भी क्या होती है, ज्यादा होती है। ज्यादा मतलब ऑन एज एवरेज होती है बिहार में बारिश, ना तो ज्यादा कम होती है ना तो ज्यादा ज्यादा होती है। अरे बस समझ में। उसके बाद हम लोग समझेंगे वायु की दबाव, एयर प्रेशर भी क्या होता है कि बिहार का क्लाइमेट क्लाइमेट जो है प्रभावित इसके भी वजह से होता है, वायु दाब या फिर एयर प्रेशर की वजह से, और साथ में उच्चावच या फिर हाइट की वजह से भी होती है। याद रखिएगा जो बिहार का जो प्लेन है, कुछ जगह बिल्कुल एक प्लेन है और कुछ अगर हम देखें बिहार का पश्चिमी इलाका या फिर जो दक्षिणी इलाका, थोड़े से छोटे मोटे जो पहाड़ हैं, लेकिन याद रखिएगा उसकी वजह से जो उच्चावच या फिर हाइट भी क्या बिहार के क्लाइमेट के लिए जिम्मेदार है। हमने इसको हमने समझ लिया। अब हम लोग समझते हैं कि जलवायु वर्गीकरण या फिर क्लाइमेट क्लासिफिकेशन की जो कुछ जो लोग हैं जो कि किसके कुछ लोगों ने बिहार को, कुछ जो विद्वान है जो कि बिहार के जो जलवायु के किस हिसाब से वर्गीकरण या फिर क्लासिफिकेशन किया गया है, जिसको जरूर हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कॉपेन को। कॉपेन ने क्या किया, याद रखिए ये क्षेत्र जो कि कौन कौन से इलाके में है, इस बात को आपको याद रखना है। और संकेत है मतलब इंडिकेटर्स है कि किन सब चीजों को रिप्रेजेंट कर लिया गया है, जैसे कि सी डब्ल्यू जो है, ए है, सी बी डब्ल्यू है, और इसका मतलब क्या क्या होता है। ये ऑब्जेक्टिव या फिर पीटी के नजर से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि इन सब का मतलब क्या है। आपको समझना ये है कि उत्तरी बिहार या फिर दक्षिण बिहार का जो किन कैटेगरी या फिर टाइप या फिर किस प्रकार के जलवायु में रखा गया है, आपको इतना समझना है। तो कॉपेन के तहत क्या है कि जो उत्तर बिहार है या फिर नॉर्थ बिहार है, तो इंडिकेटर्स जो उसने क्या किया है कॉपेन ने, सी डब्ल्यू जी जलवायु क्षेत्र या फिर C W G climate zone से उसे उसने रिप्रेजेंट किया है। उसने कहा कि भैया जो यहाँ का जो जलवायु है सी डब्ल्यू जी है। इन सब का जो मीनिंग क्या है वो हम लोग बाद में देखने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको पीटी के मद्देनजर से ही यही आपका इंपॉर्टेंट है। और ये कॉपेन ने क्या किया कि दक्षिण बिहार को, साउथ बिहार को उसने ए डब्ल्यू जलवायु या फिर जलवायु क्षेत्र या फिर क्लाइमेट जोन से इसने रिप्रेजेंट किया है। तो याद रखिएगा कि जो बिहार है, ऐसे मैं ऐसे मैं मान लेता हूं, तो विद्वानों कई लोगों को कहना है कि जो नॉर्थ बिहार और साउथ बिहार का जलवायु है दोनों में डिफरेंसेस है, दोनों में क्या है, भिन्न है। तो जो आ, साउथ बिहार है इसमें टेम्परेचर ज्यादा होता है और बारिश क्या होती है, कम होती है। तो जहां पर बारिश कम होगी तो जाहिर सी बात है टेम्परेचर बढ़ जानी है। और उत्तर बिहार की मैं बात करूं तो यहां पर टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है और बारिश यहाँ पे क्या होती है, ज्यादा होती है। इसी के रेस्पेक्ट में इधर का जो मौसम मतलब जो जलवायु है यहाँ का और इस साइड का अलग अलग है, इसीलिए कैटेगराइज किया गया है। देखिए है तो एक क्या ज्योग्राफिकल एरिया है, आ रही बात समझ, एक ढांचा तो एक ही है, जमीनी हिस्सा है, लेकिन कुछ कुछ जगहों पे और जो विद्वानों ने क्या किया है इन सब चीजों को क्लासिफाई किया गया है। ये पीटी में पूछा जाता है। थॉर्न्सवेट जो क्या किया है, थॉर्न्सवेट ने क्या किया कि जो उत्तर पश्चिमी नॉर्थ वेस्ट, याद रखना है आपको, जैसे कि चलिए बिहार है तो ये थॉर्न वेस्ट ने क्या किया है, थॉर्न्स वेट ने क्या किया कि भैया जो ये वाला इलाका है जो कि पश्चिमी और पूर्वी जो चंपारण वाला जो भाग है, उसने कहा कि यहाँ का क्लाइमेट अलग है, बाकी जो ये वाला जो हिस्सा है इसका जो क्लाइमेट एक जैसा है, यहाँ का क्लाइमेट या फिर जलवायु अलग है, बाकी इधर बड़े वाले हिस्से का जो एक जैसा क्या है यहाँ का जलवायु है। तो इसने कहा कि भैया जो उत्तर पश्चिमी, याद रखिएगा उत्तर पश्चिमी नॉर्थ वेस्ट छोटा सा हिस्सा जो है उसको हम लोग सी डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू याद रखना है, सी बी और स्मॉल डब्ल्यू मतलब कि सी बी डब्ल्यू जलवायु क्षेत्र में इसको रखा गया है या फिर C B W climate zone में रखा गया है कि थॉर्न्स वेट ने रखा है। और बाकी बिहार अधिकांश हिस्सा या बिहार का फिर अधिकांश हिस्सा का मतलब इस वाले हिस्से की बात कर रहा है, ये वाले जो हिस्से को जो इस कैटेगरी में रखा गया है तो उसका नाम है सी ए डब्ल्यू जलवायु क्षेत्र या फिर सी ए डब्ल्यू क्लाइमेट जोन। इस बात को आपको याद रखना है। उसके बाद जो तीसरे नंबर का था वो है ट्रीवार्था। ट्रीवार्था जो था ये कि अपने आप में जो एक आ, क्या है इसको इंपॉर्टेंस दिया जाता है। और इसने क्या किया कि जो बिहार को जो क्लासिफिकेशन किया गया on the basis of the किसके जलवायु के, के बेसिस पे या फिर क्लाइमेट के बेसिस पे जो बिहार को इसने जो कैटेगराइज किया, जो बिहार को रखा जलवायु को, तो उत्तर बिहार को इसने सी ए यानी कैपिटल डब्ल्यू है, C A capital W, C A W जलवायु क्षेत्र में रखा और या फिर क्लाइमेट जोन में रखा। तो दक्षिण बिहार को, साउथ बिहार को इसने ए डब्ल्यू कैटेगरी में इसको रखा गया या फिर ए डब्ल्यू जलवायु क्षेत्र या फिर ए डब्ल्यू क्लाइमेट जोन को रखा गया। तो आपको इसको इंपॉर्टेंट कर लेना है, आपको इसको प्रॉपर ढंग से नोट कर लेना है। अब मैं यही बात मैं बता रहा हूं जो कि आपकी किताबों में जो इंपॉर्टेंट जो बातें लिखी गई हैं, जो कि आपके पीटी के मद्देनजर से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको यहाँ पे मैं बता रहा हूं। अब हम आगे समझते हैं। अब हम सब बिहार में ऋतुएं या फिर सीजन्स इन बिहार, बिहार में जो सीजन्स होते हैं या फिर मौसम जो आते और जाते रहते हैं उसको समझते हैं। देखिए बिहार में, बिहार में तो क्या लगभग पूरे हिंदुस्तान में दुनिया के अलग अलग हिस्सों में एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन में एक ही जैसा मौसम नहीं रहता है। गर्मी तो गर्मी, सर्दी तो सर्दी, बाढ़ वाला इलाका तो बाढ़ वाला इलाका, बारिश तो बारिश, है ना, ठंडी तो ठंडी, ऐसा नहीं होता है। एक साल में सीजन्स बदलते रहता है। ये सिर्फ अर्थ का रोटेशन या जो सन का चक्कर लगाता है उसके वजह से होता है। तो अब हम लोग समझेंगे कि बिहार में कितनी तरह के सीजन्स या फिर मौसम में बाहर देखने को हमें मिलता है। मौसम में बाहर हमेशा तो रहता नहीं है, गर्मी में तो पसीना पसीना हो जाते हैं, ठंडियों में तो हम तो क्या करते हैं ऐसे ऐसे करते हैं। थोड़े बड़े मजे जो हम लेते हैं वो बरसात के मौसम में लेते हैं, लेकिन हर एक मौसम का अपना एक मजा है। अरे ना बात समझ में? हाँ, जब मजा तो तब होगा ना जब अपने जब मकसद में आप लोग जब कामयाब हो जाएंगे। जरूर आप लोग कामयाब होंगे जब इतने मेहनत से आप लोग पढ़ेंगे तो। अब हम लोग समझते हैं तो मुख्यतः तीन ऋतुएं या फिर मेनली थ्री सीजन्स बिहार में होते हैं। कौन कौन होते हैं जरा हम समझते हैं। ग्रीष्म, अच्छा उन तीनों में से हम वन वन बाय हम लोग समझेंगे। पहला है ग्रीष्म ऋतु या फिर गर्मी वाला जो मौसम होता है समर सीजन, ये मार्च से लेकर के जून के बीच तक ये टाइम रहता है। आ रही बात समझ में? तो बीस मतलब यूं समझ लीजिए कि 21 जून को भारत का सबसे बड़ा दिन माना जाता है और 22 दिसंबर को हिंदुस्तान का सबसे लंबी रात मानी जाती है, ये भी आपको नोट करना है, ये भी बिहार बीपीएससी में पूछा गया है। अरे बस समझ में, आगे देखते हैं। और ऐसे टाइम पर होता क्या है कि सूर्य उत्तरायण होता है, the sun is in Uttarayan. Uttarayan का मतलब क्या होता है कि जब सूरज कहां उत्तर दिशा में या फिर नॉर्थ साइड में जब ट्रैवल करती है तो ये लगभग 14 जनवरी से, कब से ये लिखिएगा यहां पर 14 जैन, 14 जनवरी से लेकर लेकर के 21 जून तक जो सूरज है कहां तक ट्रैवल करना शुरू कर देता है, लगभग हम बिहार तो यहां तक है, यहां से लाते लाते लगभग 21 जून तक। तो ऐसे टाइम पर क्या होता है कि जो गर्मी जो है पूरे भारत के जब तक सेंट्रल वाले हिस्से में हमेशा गर्मी बहुत रहती है, और यहाँ पे गर्मी रहने के कारण जो वायु दाब है या फिर एयर प्रेशर बड़ा कम हो जाता है, तो ऐसे टाइम पे सूर्य उत्तरायण होता है। एक सवाल यहाँ पर होता है कि सूर्य उत्तरायण या फिर द सन इन उत्तरायण में कब होता है, तो याद रखना है जो ग्रीष्म ऋतु या फिर समर सीजन या फिर गर्मियों के दिनों में होती है। अब देखते हैं तापमान में वृद्धि, टेम्परेचर इंक्रीज। ऐसे में जाहिर सी बात है कि जब, जब सूरज जब ऐसे हिसाब से जब रहता है, जब सूरज जब हमारे सर पर होता है तो समझ लीजिए कितनी गर्मी होती है। इस टाइम पे दिल्ली में बहुत ज्यादा गर्मी है, मैं फिलहाल तो वहीं पे हूं। चलिए, तापमान में वृद्धि, टेम्परेचर बढ़ जाती है एंड वायु दाब क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, एयर प्रेशर डिक्रीज। मतलब यह हो गया कि यहाँ पर एयर प्रेशर कम हो जाती है और ठंड मतलब जहां पर गर्मी होती है तो एयर प्रेशर ऐसे भी वहां पे डाउन होता है, और जहां पर ठंडी होती है तो एयर प्रेशर ज्यादा होता है। इसीलिए ठंडा और गर्म आपस में जब मिलता है तो बारिश होती है, तूफान भी आता है। आ रही बात समझ में? ठंडा गर्म जब मिलता है तो समझ गए ना आप लोग। हाँ <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं, पश्चिमी और मध्य भाग में गर्म हवा चलती है। मतलब ये हो गया कि बिहार के जो वेस्ट साइड और साथ में सेंट्रल पार्ट, मतलब बिहार के इसके जो इस टाइम पर क्या होता है, गर्मी ज्यादा होती है। So warm wind blows in west and central part of Bihar. इस बात को आपको समझना है। अब हम लोग आगे देखते हैं। ठीक है गाइस, अब हम यहां से देखते हैं, जैसे अभी मैंने बताया कि जो बिहार का पश्चिमी पार्ट और जो मध्य बिहार है या फिर सेंट्रल बिहार के पार्ट में जब गर्म हवाएं चलती है गर्मियों के दिनों में, तो उसी को हम लोग बोलते हैं गर्म हवा को लू बोलते हैं। जो गर्म हवाएं जो तेजी तेजी जो चलती है, हम उन्हीं को सिंपली लू कहते हैं। आपने सिंपली सुना होगा कि इसको लू लग गया, मतलब कि ज्यादा गर्मी की वजह से अगर किसी की तबीयत खराब हो जाए तो उसे हम लू बोलते हैं। So warm wind is called loo, English में भी लू ही बोलते हैं उसको। अरे बस समझ में। एंड मानसून आने से पहले, बिफोर अराइवल ऑफ मानसून, अब बिहार में मानसून आने से पहले अब होता क्या है, मानसून मींस दैट की बारिश होना, बट गर्मियों के दिनों के बाद ही अभी हम लोग वर्षा, मतलब वर्षा ऋतु जब हम रेनी सीजन पढ़ेंगे तब हम उसको समझेंगे, क्योंकि इस मंथ में मानसून आने से पहले क्या होता है कि पूर्वी भाग, भागों में बंगाल की खाड़ी से आने वाली जो उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के कारण वर्षा होती। इट मीन्स दैट कि जो eastern part of Bihar, Bihar के जो पूर्वी भाग है उस वक्त हल्की सी बारिश होती है due to tropical cyclones from the Bay of Bengal. ऐसा होता है कि जब जो ये उष्ण कटिबंधीय चक्रवात या फिर याद रखना आपको कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की वजह से जब बंगाल की खाड़ी से उड़ते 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 ऐसे आती है, तो उसके साथ साथ क्या होता है, गर्मियों के दिनों में जब भाप बन के पानी ऊपर में रहता है, क्योंकि हो सकता है एयर प्रेशर कम होता है तो हवा ज्यादातर ऊपर में रहती है। अरे बस समझ में, तो उसी के कारण जब हवा उस वक्त ना आंधी आने के भी चांसेस होती है, हवाएं तेज चलती है, तो उसी कारण में हल्का सा बारिश भी हो जाती है। मतलब यूं समझ लीजिए कि ऐसे टाइम पर बिहार में मानसून आने के या कह सकते हैं कि शुरुआती दौर हो गया है, अब यहां से बारिश शुरू होगी, बट पूरी तरीके से बारिश नहीं होगी जितनी आमतौर पर बारिशें होती हैं। आगे देख लेते हैं। और जो, जब साइक्लो को जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स या फिर जो उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात के कारण जो बारिश होती है, तो हम उसी को नॉर्वेस्टर या फिर काल बैसाखी के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा कि जो नॉर्वेस्टर या फिर काल बैसाखी हम उसको बोलते हैं जब उष्णकटिबंधीय चक्रवात जब गर्मियों के दिनों में जब, जब बंगाल की खाड़ी से जब हवाएं चलती है, जब हल्की हल्की जब बारिश होती है, उसी को हम लोग साइक्लो, हम उसको बोलेंगे ट्रॉपिकल साइक्लोन की वजह से जब हल्की हल्की बारिश जो बिहार में होती है, और ये बारिश की शुरुआती टाइम कह सकते हैं मानसून आने से पहले के टाइम, तो उसी को हम लोग नॉर्वेस्टर या फिर काल बैसाखी के नाम से जानते हैं। जैसे हम लोग एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग और समझ सकते हैं, जैसे कि यह वाला भूमध्य सॉरी भूम हाँ भूमध्य रेखा है, इक्वेटर है जीरो डिग्री। जब अब होता है क्या, जीरो डिग्री से जब हम साढ़े तेईस डिग्री या फिर twenty three and half degree जब हम ऊपर जाएंगे, देखिए जीरो डिग्री पे क्या अक्टूबर ये जो है 21 मार्च से जीरो डिग्री से 21 मार्च से सूरज क्या करती है, इस जगह मूव करती है नॉर्थ की तरफ या फिर उत्तर की तरफ। जब ये मूव करते करते 21 महीने 21 मार्च से लेकर के 21 जून को जब पहुंचती है, तो इस जगह इस जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं। अरे बस समझ में, चलिए दूसरा मार्कर है, कोई बात नहीं। अब क्या होगा, जैसे ही 21 जून को यहां पहुंचेगा तो इस जगह पर जो ये वाला टेम्परेट जोन है, यहां पर कितने डिग्री पे, 45 डिग्री पे टेम्परेट जोन, तो ये सब में हमारा बिहार है। अब होगा क्या कि 21 जून को जब यहां पे जाएगा तो यहां गर्मी होना खूब तेजी से शुरुआत हो जाएगा। जैसे अब क्या करेगा सूरज, जैसे ही 21 जून तक यहां पर पहुंचा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, फिर वो वापस आना शुरू कर देगा। जब 21 जून से फिर रास्ता मतलब वहां से पकड़ेगा, कहां से, इस वाले से, इस जगह से जब वो क्या करेगा, फिर इस साइड आने की कोशिश करेगा। 21 जून से लेकर के कहां तक पहुंच जाएगा, अक्टूबर तक पहुंच जाएगा, याद रखेगा लगभग आधा अक्टूबर तक। जब अक्टूबर तक यहां पहुंच जाएगा इक्वेटर पर जीरो डिग्री पर, फिर अक्टूबर से लेकर के 22 दिसंबर तक फिर कहां, इस साइड उत्तर साइड आने की सूरज कोशिश करेगा। जब सूरज जब 21 जून को जब यहाँ पहुँच जाता है तो इसीलिए भारत में सबसे लंबा दिन इसको माना जाता है। आरी बात समझ, या फिर कह सकते हैं कि उत्तरी गोलार्ध या फिर बोलते हैं नॉर्थ पोल का सबसे बड़ा दिन होता है। और वही चीज इस साइड में उल्टा होगा कि 22 दिसंबर को जब जब जून यहाँ पर जाएगा तो इधर सबसे बड़ा दिन होगा और जो दक्षिण गोलार्ध है या फिर हम बोलेंगे साउथ पोल पर क्या होती है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ी रात होती है। जैसे ही अक्टूबर को जब वापिस सूरज कहां पहुँच गया इक्वेटर में, तो फिर क्या करेगा, अक्टूबर से लेकर के 22 मार्च तक कहां पहुँच जाएगा ये, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग कर्क रेखा। आ रही बात समझ में? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे पहुँच जाता है तो 22 दिसंबर को। तो फिर 22 दिसंबर को जैसे पहुँचता है तो इस साइड का सबसे बड़ा दिन होता है और भारत में हम सबसे बड़ी रात को मनाते हैं। इतनी तो बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम लोग समझते हैं अब यहाँ, अब मई मंथ क्यों समझो आप, क्या बिहार का मई मंथ में क्या होता है कि एक ऑन एवरेज मैंने बताया, मतलब मैंने मैप बनाया है, देखिए आपको शायद यहाँ दिखाई ना तो यहाँ 70 सेंटीमीटर मैंने औरंगाबाद लिखा है, मैं भी मैं बताता हूँ। देखिए इस साइड है, तो इस साइड के अकॉर्डिंग क्या होगा कि जब हम लोग इस साइड में रहेंगे तो इधर देखिए, इधर वेस्ट बंगाल है और इधर क्या है, यूपी है, इस साइड में क्या है, यूपी है। तो आपको याद रखना है कि जो इस साइड पश्चिमी साइड है तो इस साइड में जो इलाका है, इस वाले जितने भी डिस्ट्रिक्ट है इसमें गर्मी ज्यादा होती है। और जब हम लोग इस साइड से जब इधर को बढ़ेंगे तो क्या होगा कि गर्मी घटते हुई जाएगी, मतलब गर्मी कम होते हुई जाएगी, मई के मंथ में गर्मी होती है। तो अब यहाँ पे तो मैक्सिमम अगर हम देखें तो यहाँ पर एक गया जिला है, गया जिला में सबसे ज्यादा क्या होती है, गर्मी होती है, या फिर बिहार में सबसे ज्यादा गर्म जगह है वो गया को कहा जाता है। और सबसे ठंडी जगह भी गया ही है, इस बात को याद रखिएगा। ठंडी में ठंडी होती है, गर्मी में गर्मी होती है, कहाँ, गया में। इस बात को आप नोट कर लीजिए, एमसीक्यूज बन जाता है। और उसी तरीका से हम यहाँ चले जाएँगे तो अलग अलग टेम्परेचर है। मैक्सिमम टेम्परेचर अगर मैं देख लूँ तो इस वाले रीजन में लगभग 40 से 41 है। फिर इस वाले रीजन में अगर मैं गर्मी की मैं बात करूँ तो 39 से 40, मतलब उनतालीस से 40 डिग्री तक यहाँ की क्या रहती है टेम्परेचर। फिर उसी हिसाब से 38 से उनचालीस डिग्री, फिर सैंतीस से 38 डिग्री, चौंतीस से 36 डिग्री इस इलाके में रहता है। और बात आ जाती है कि किशनगंज, पूर्णिया, थोड़ा सा अररिया वाला पार्ट, तो इन सब जगहों पे क्या होती है, गर्मी कम होती है, क्योंकि इस साइड में बारिश सबसे ज्यादा होती है। इस बात को आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं। ओके गाइस, अब जो हमारी जो मुलाकात होगी वो अगले पार्ट में होगी। इस वाले यहाँ तक जो आज हमने जो पढ़ा, ये हमने समर सीजन या फिर हमने जो ग्रीष्म ऋतु हम वहाँ तक देख लिए। उसके बाद फिर जो अगला वाला जो पार्ट होगा या फिर जो वर्षा ऋतु होगा वो हम अगले पार्ट में देखने की कोशिश करेंगे। So guys, thank you, thank you very much.